हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। सो, आज है हमारा thin to thick hair series का डे टू, जिसमें ऑयलिंग के बारे में आज पूरा डिटेल में बताऊंगी। ऑयलिंग से पहले क्या करना है, बाद में क्या करना है, सब कुछ आपको इसमें मिलेगा। तो आज डे टू है, ऑयल के बारे में हम पूरी बात करेंगे। ओके,
आज मैं आपको बताऊंगी ऑयलिंग का प्रोसेस। ऑयलिंग करने से पहले आपको और उसके बाद में आपको क्या करना है और ऑयलिंग कैसे करनी है ये।
एंड गाइस, इसकी इस सीरीज़ के अंदर जो ऑयल यूज़ करेंगे वो Chish Beauty oil ही यूज़ करना है, इसके अलावा दूसरा ऑयल यूज़ नहीं करना क्योंकि इससे बेस्ट कोई ऑयल है ही नहीं। ओके, तो आगे मैं डिटेल बताती हूँ इसके बारे में। एंड गाइज, आप फर्स्ट टाइम मेरा चैनल देख रहे हैं, आपको नहीं पता, तो अभी जो सीरीज़ है हमारे चैनल पे जो चल रही है वो Thin to thick hair की सीरीज़ चल रही है, जिसमें दो वीडियो चली गई है। एक इंट्रो वीडियो थी और एक कल मैंने टोनर शेयर किया था, बहुत सुपर्ब टोनर। तो आज मैं आपको ऑयलिंग के बारे में बताऊंगी और कल फिर से मैं आपको एक टोनर देने वाली, जो कि मैंने कल बोला था कि मैं आपको एक और टोनर दूंगी, वो आपको नेक्स्ट कल मिल जाएगा। ठीक है, आज हम ऑयलिंग के बारे में बात करेंगे और पूरा प्रॉपर, तो आप लोग वो वीडियो देख लेना, इसकी सीरीज़ बना दी, प्लेलिस्ट में फोल्डर बना हुआ है। ठीक है,
ठीक है, तो उसके लिए एक एक छोटे छोटे पॉइंट, छोटे छोटे टिप्स को ध्यान रखना है। अब इस वीडियो को पूरा देखिएगा, जो जो मैं बोल रही हूँ उसको ध्यान से सुनिए। जब भी आप ऑयलिंग कर रहे हैं, ऑयलिंग से पहले आपको बालों को सुलझाना है, जो कि मैंने सबसे पहले सुलझा लिया बालों को। ठीक है, सुलझाते वक्त आपको बहुत ध्यान रखना है। सुलझाने के बाद बालों को मसाज देनी है, स्कैल्प की मसाज करनी है, जो मैंने अभी फिंगर टिप से मसाज की है। उसके बाद में आपको कंघा लेना है, बारीक, बिल्कुल बारीक बारीक जो स्पेस होता है वो वाला। इससे पहले मैंने जब बालों को सुलझाया ना, उसमें गैप बहुत ज़्यादा जो गैप होता है वो वाला कॉम्ब लिया था, जिससे कि नॉट्स है ना वो कंघे में फंसते नहीं हैं और इजीली निकल जाते हैं। ओके, अब हम जब मसाज करेंगे तो उसके लिए हम ऐसा वाला कॉम्ब लेंगे जो कि बिल्कुल बारीक स्पेस वाला होता है। इससे आपको अच्छे से रगड़ के अपनी स्कैल्प की मसाज करनी है। ये हम क्या कर रहे हैं, ये हम मसाज कर रहे हैं, कॉम्बिंग थेरेपी है ये। कॉम्बिंग थेरेपी से आपके पूरे स्कैल्प की मसाज होती है। जब इसके जो हल्के से पॉइंट आपके स्कैल्प में हल्के से चुभते हैं, उससे आपके स्कैल्प की ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होती है। जहाँ भी जिस भी बॉडी के हिस्से में ब्लड सर्कुलेशन फास्ट चलता है, उस हिस्से में हीलिंग प्रोसेस होता है, वहाँ पर ग्रोथ अच्छी होती है, हमेशा याद रखिए। ठीक है, तो इसलिए आप लोग इसको अच्छे से स्कैल्प थेरेपी करिए, पाँच मिनट आराम से करिए। इस पर एक प्रॉपर वीडियो है, आप लोग देखना, डालना कॉम्बिंग थेरेपी Chish Beauty, इतना डाल के सर्च कर लेना, आ जाएगी। मैंने खुशबू के स्कैल्प में बालों में करके बताया था। ठीक है, और ये मैं हमेशा करती हूँ, जब भी मैं ऑयलिंग करती हूँ उससे पहले ये ये प्रोसेस मैं हमेशा करती हूँ और यही मैं आप लोगों को बार बार बोलती हूँ कि गाइस आप लोगों को भी करना है। तो कॉम्बिंग थेरेपी करने से ये प्रोसेस होता है, क्योंकि जब हम ऑयल से पहले अगर हम इसको करेंगे ना, तो आप ये समझ लीजिए कि आपके बालों में, स्कैल्प में जब ब्लड सर्कुलेशन फास्ट हो जाएगा और फिर आप जब ऑयल लगाएंगे अपने स्कैल्प में, तो सोचिए कितना जल्दी से वर्क करेगा। वो जल्दी से आपके पूरा स्कैल्प के अंदर जाएगा, हेयर फॉलिकल्स तक जाएगा और आपकी रूट्स को स्ट्रॉन्ग करेगा और बालों को growth में लेकर आएगा। अगर आपके बाल बहुत झड़ गए हैं, है ना, और आपकी स्कैल्प नज़र आने लगी है तो वापस बाल आ सकते हैं, लेकिन कब? जब आप मेहनत करेंगे। अभी देखिए मैं डायरेक्शन चेंज कर कर के फिर कर रही हूँ थेरेपी। मैंने आगे से फ्रंट से किया, साइड से किया, अब मैं पूरा बैक से और फ्रंट कर रही हूँ। ये इन्वर्जन मेथड है, जैसे कि हम आगे की तरफ झुक जाते हैं ना, बालों को पूरा ले लेते हैं, इसे इन्वर्जन मेथड कहते हैं। ये जब हम डायरेक्शन करते हैं हमारे हेड को इस तरह से डाउन करके और हम बालों को सुलझाते हैं, या फिर जब हम शैम्पू करते हैं तब भी बालों को इस तरह से धोना चाहिए पूरे आगे करके। काफ़ी लोग पीछे की तरफ धोते हैं तो उससे आपको बाल भी ज़्यादा टूटते हैं, आपकी बैक पर पूरे बाल चिपक जाते हैं, उससे भी झड़ते हैं और आपका इससे कोई फ़ायदा नहीं होता है। ओवरऑल देखें तो नुकसान ही होता है। तो आप लोग बालों को भी धोएं तो उसको भी इस तरह से धोइए, ठीक है। तो यहाँ इन्वर्जन मेथड से ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होता है, तेज़ी से ब्लड चलने लगता है हमारे स्कैल्प के अंदर। ओके, तो इसलिए हम ये सारी चीज़ें कर रहे होते हैं। अगर आप लोग सिर्फ चीज़ें लगाएंगे, बस हमें कोई चीज़ दे दो हम वो लगा लेंगे, बाकी हमें कोई मेहनत नहीं करनी है, तो गाइस ऐसे नहीं होगा। अगर आप लोगों को प्यार है अपने बालों से, आप चाहते हैं कि आपके भी बाल लंबे हों, घने हों, मजबूत हों, बालों की कोई समस्या ही नहीं हो आपको, चाहे कोई भी सीज़न आ जाए, है ना, बालों में कोई प्रॉब्लम ही ना हो, तो उसके लिए आपको जैसा जैसा मैं बताती हूँ वो सब करना पड़ेगा। ओके, अब बात कर लेते हैं मेरा प्यारा सा बहुत ही पावरफुल सा world famous, world famous and world का नंबर वन तेल, ये समझ लीजिए नंबर वन तेल। जी हाँ, इतना प्योर, इतना क्वालिटी बेस्ट, इतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव पावरफुल ऑयल आपको इस दुनिया के किसी भी कोने में नहीं मिलेगा। चाहे आप लाखों रुपया खर्च कर लो फिर भी नहीं मिलेगा, इतना पावरफुल तेल है ये। और जितने लोगों ने लिया है सबको Result हंड्रेड परसेंट मिले हैं। टच वुड अभी तक हज़ारों बॉटल सेल हो चुकी है, इतने सारे अच्छे Result मिले हैं। यहाँ तक कि इंडिया में नहीं, इंडिया के बाहर भी कनाडा है, दुबई है, अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया है, अरब है और भी बहुत सारी कंट्रीज़ है जहाँ पर हमारा ऑयल पहुँच पहुँच चुका है, क्योंकि इसने Result इतने अच्छे दिए हैं कि लोग रह ही नहीं पा रहे, वो अपने रिलेटिव्स के थ्रू वहाँ मंगा रहे हैं, है ना। मैं इंडिया में शिपिंग देती हूँ और लोग वहाँ इंडिया से बाहर जो भी उनके रिलेटिव्स हैं वो वहाँ पर उनको पहुँचा रहे हैं, भेज रहे हैं। और जित जिस जिसने स्टार्टिंग में लिया है ऑयल, अभी तक आप ये समझ लीजिए कि इस ऑयल की उन्होंने चार चार पाँच पाँच बार री ऑर्डर कर लिया इस तेल को। इतने ज़्यादा इफ़ेक्टिव Result हैं। अगर आपने नहीं ख़रीदा है तो एक बार ज़रूर अपनी लाइफ में इस तेल को ज़रूर खरीदिए खरीदिए, ठीक है। इसका ऑयल ऑर्डर करने का जो नंबर है, व्हाट्सअप नंबर, वो ऊपर शो हो रहा है स्क्रीन पे। इस पर आपको सिर्फ मैसेज डालना है कि आप ऑयल ख़रीदना चाहते हैं, बाकी डिटेल आपको पूरी व्हाट्सअप पर ही मिल जाएगी। ओके, और इस ऑयल को देखिए मैं कैसे लगा रही हूँ। मेरे बाल काफ़ी लंबे हैं, काफ़ी लंबे हो गए हैं माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मैंने ये समझ लीजिए कि हेयर कटिंग भी की थी। मैं हर टू मंथ में हेयर कटिंग करती हूँ। कटिंग में इन द सेंस ट्रिमिंग करती हूँ हल्की सी, है ना, क्योंकि जब हमारे बाल तेज लंबे होते हैं ना, तेज़ी से growth हो रही होती है, तो नीचे से ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो जाते हैं, एक से नहीं रहते हैं। तो हमें हर टू मंथ में ट्रिमिंग कर लेनी चाहिए, वो भी एक इंच, ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक इंच बाल काटना है। तो इतना मैंने काटा, उसके बाद भी आप देखिए माशाअल्लाह कितने ज़्यादा तेज़ी से लंबे हो रहे हैं, क्योंकि ये ऑयल ही ऐसा है। आप इस ऑयल को जब रेगुलर यूज़ करने लगेंगे ना, आपके भी बाल इतने लंबे होने लगेंगे, आपको यकीन नहीं होगा, आपके बाल बहुत तेज़ी से लंबे हो जाएंगे। आपके बाल कमर तक हैं तो घुटने तक आ जाएंगे, घुटने का घुटने तक हैं तो फ्लोर लेंथ तक चले जाएंगे। इतना तेल पावरफुल है और इसे सब लोग लगा सकते हैं, चाहे जेंट्स हो लेडीज़ हो, आठ साल से लेकर सारे एज ग्रुप वाले इसे लगा सकते हैं। और अगर आप छोटे बच्चों को भी लगाना चाहते हैं, एक साल से लेके और दस साल के बच्चों के बीच में, तो वो मैं आपको प्रोसीजर बताऊंगी किस तरह से उनको यूज़ करना है, ठीक है। तो जल्दी से जाइए, ऑर्डर करिए इसको, Result अमेजिंग है। और इसका प्राइस जितना इफ़ेक्टिव तेल है उसके सामने इसका प्राइस कुछ भी नहीं है। इस ऑयल का प्राइस सेवन नाइन्टी नाइन है, टू फिफ्टी एम एल की बॉटल है। लेकिन जो सेवन नाइन्टी नाइन है ना गाइज़, वो इतने इतना इतना अफोर्डेबल है कि आप इस तेल के, अगर मैं एक एक चीज़ आपको बताने बैठूँ ना इस तेल की, तो इसकी कॉस्ट आप समझ लो दो हज़ार से भी बाहर चली जाएगी, है ना। लेकिन मैंने सिर्फ अपने प्यारे प्यारे कस्टमर्स, अपने सब्सक्राइबर, अपनी प्यारी बहनों के लिए ये तेल इस इतने कम प्राइस में रखा है ताकि हर कोई इसे ख़रीद सके और वो अपने बालों की हर समस्या को दूर कर सके, है ना। तो आप लोगों को मैंने इसके बारे में पूरी डिटेल बता दी है। ऑयलिंग का प्रोसेस आप देख ही रहे हैं साथ ही साथ कि ऑयल को मैं हाथ में लेकर सबसे पहले मैंने अपने पूरे स्कैल्प पर लगाया, मसाज करते हुए लगाया है। उसके बाद में मैं बालों की लेंथ पर लगा रही हूँ। काफ़ी लोग हैं जो कि ढंग से ऑयलिंग नहीं करते हैं। देखिए आप लोग थोड़ा सा स्कैल्प पे लगा लेते हो, बाकी तेल को बंद करके और शीशी को रख देते हो। आपको लेंथ के ऊपर कुछ लगाते ही नहीं हो, लेंथ आपकी फिर ड्राई होती है, फ्रेजी होती है, बाल बीच बीच से टूटने लगते हैं। काफ़ी लोगों को दो मुँहे बालों की शिकायत होने लगती है। आपको बहुत ज़्यादा डीप ऑयलिंग करनी है अपने लेंथ पर। स्कैल्प पर आप कम तेल लगाइए, नॉर्मल सा लगाइए, लेकिन आपकी जो लेंथ है इसके ऊपर डीप ऑयलिंग करिए। आपने देखा मैंने डायरेक्ट बालों के ऊपर तेल लगाया है और इस तरह से मैं कर रही हूँ ताकि वो दो बालों में एकदम से मतलब पूरा फैल जाए, समझे। तो इसलिए आप लोग भी अच्छे से प्रॉपर तरीके से ऑयलिंग करिए। जहां आप देख रहे हैं, मतलब मेरी मेरी बॉटल आप ये समझ लो with in ten days, ten days में मेरी बॉटल ख़त्म हो जाती है। एवरी टेन डेज़ में मैं नई बॉटल यूज़ करती हूँ। तो आप लोग भी अच्छे से करिए। और देखिए पूरे बाल अच्छे से ऑयलिंग करके और जूड़ा बनाना है, कंघा बिल्कुल नहीं करना। दो घंटे तक जूड़ा जूड़ा बना के रखिए।
या फिर ब्रेड बना लीजिए डायरेक्ट, लेकिन कंघा सिर में नहीं डालना है। दो घंटे के बाद मैं बालों को सुलझा के और ब्रेड बनानी है। ओके सो गाइज़ आपने देख लिया है, तो इसे मैंने ओवरनाइट लगाया है और मॉर्निंग में मैं शैम्पू करूंगी, ठीक है। और वो भी उससे पहले मैं Toner लगाऊंगी, फिर हेयर मास्क लगाऊंगी, उसकी भी वीडियो आपके साथ शेयर करूंगी, ठीक है। तो जल्दी से वीडियो को लाइक करिए, इसमें क्या सीखने को मिला ज़रूर बताना। और मेरे बाल देखिए कितने झड़े हैं, सिर्फ दो या तीन, और उसे इकट्ठा। सो, आपने देख लिया है बाल कितने कम झड़े हैं, तो आपके भी बाल इतने ही झड़ेंगे अगर आप लोग इस तरीके से मेरी छोटी-छोटी बातों को ध्यान रखेंगे और इसी तरह से पूरा टाइम देंगे अपने आप को। ओके, अब वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। आपका कोई भी कमेंट है, कुछ पूछना चाहते हैं कमेंट करिए, आपको रिप्लाई भी मिलेंगे, अब तो रिप्लाई भी मिल रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।